दोस्तों, हमारे देश में B.Ed करने का कुछ ज़्यादा ही क्रेज़ है, जिसको देखो टीचर बनना चाहता है। दोस्तों, हमारे देश में टीचर बनने की ख्वाहिश तो लगभग सभी की होती है। जो भी फीमेल है, जो भी कोई चाहता है टीचर बनना, क्योंकि टीचर बनने के बाद जो ये प्रोफेशन जो है, इसमें जो इज्जत मिलती है, जो इसमें रिस्पेक्ट दी जाती है, सभी लोग वो चाहते हैं। और साथ में ही नेक काम होता है, जब सामने वाले को पढ़ाते हो, उसको ज्ञान देते हो, सिखाते हो बहुत कुछ। यहीं पर क्वेश्चन रेज होता है कि B.Ed की फीस क्या होती है। दोस्तों, सभी लोगों का बजट नहीं हो पाता है B.Ed करने का, प्राइवेट यूनिवर्सिटी, प्राइवेट कॉलेज से, तो वो लोग रुख करते हैं किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की तरफ। ऐसे ही कई सारे चैलेंजेस उनके सामने आते हैं। किसी को स्कॉलरशिप नहीं मिल पाती है, कोई फीस देने में सक्षम नहीं है, जो फीस देने में सक्षम है उसकी फीस इतनी ज़्यादा मिलती है कॉलेज यूनिवर्सिटी की, वो पे नहीं कर पाते हैं। ऐसे ही कुछ एग्जाम्पल्स के साथ में मैं शेयर करूंगा अपने एक्सपीरियंस को आप लोगों के साथ में कि कहां कहां पर क्या फीस हो सकती है अगर आप B.Ed करना चाहते हैं किसी भी जगह से, आप चाहे हरियाणा से करो, यूपी से करो, बिहार से करो, ऐसे बहुत सारी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, उनके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे अपनी इस वीडियो में कि फीस क्या हो सकती है, उसके बारे में ही बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है university india और मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ, क्या कुछ चल रहा है एजुकेशन की दुनिया में। दोस्तों, B.Ed करने के लिए खास करके तीन बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर ये चीजें नहीं है तो B.Ed बिल्कुल भी आप करने की ना सोचें। सबसे पहली बात, आपके ग्रेजुएशन या मास्टर्स में, क्योंकि ग्रेजुएशन और मास्टर्स दोनों ही बेस पर आप B.Ed कर सकते हो, तो 50% मार्क्स होना अनिवार्य है। साथ में ही जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं ग्रेजुएशन या मास्टर्स, वो सारे किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप किसी भी ऑटोनॉमस बॉडी से अपने वो डॉक्यूमेंट्स लेकर आ जाएं। और तीसरी बात खास करके मैं आपको बताऊं कि आपने जो स्टडी अपनी की है वो पूरी स्टडी ऐसे कुछ सब्जेक्ट को मिलाकर कॉम्बिनेशन से करी हो जिसके ऊपर आप B.Ed कर सकते हो, जिनको आप पढ़ा सकते हो। कई लोग तो हमसे ऐसे सब्जेक्ट में करने को बोलते हैं जिसके अंदर की पढ़ाना थोड़ा पॉसिबल नहीं होता और कॉलेज और यूनिवर्सिटीज में वो सब्जेक्ट भी अवेलेबल नहीं होते। दोस्तों, हम लोग अगर बात करें इसकी फीस के बारे में तो फीस शुरू हो जाती है, हम बात करें कि नो फीस के ऊपर बात करें, कई जगह हम जैसे हम लोग अक्सर आपको बताते हैं कि इटली में फ्री एजुकेशन चलता है, वो 100% फ्री है। किसी को फ्री एजुकेशन के लिए जाना है इटली, हमसे कनेक्ट कर सकता है, हम उसको बिल्कुल भेज देंगे। इंडिया में भी ऐसी कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो बाकी कोर्सेज के लिए 100% फ्री एजुकेशन का दावा करती हैं, बट जब ये काउंसलिंग कोर्सेज आते हैं, मतलब ये हॉट सेलिंग प्रोडक्ट हम बोल सकते हैं इनको, B.Ed हुआ, फार्मेसी हुआ, पीएचडी हुआ, ऐसे कुछ कोर्सेज हैं, ऐसे बहुत सारे और भी कोर्स की लिस्ट है जो हॉट सेलिंग है, मतलब कि जहां पर ये फ्री में देंगे तो लॉस में जाएंगे, तो इसीलिए ये लोग कुछ फीस चार्ज करते हैं। अच्छी अच्छी बड़ी यूनिवर्सिटी में आप जाओगे तो आपको आराम से दस हजार एक साल की फीस पड़ेगी, बीस हजार पंद्रह हजार में आप अपनी B.Ed कंप्लीट कर लोगे। पर अगर आपने रुख किया किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी का, तो आपको जेब थोड़ी ज़्यादा हल्की करनी होगी। मतलब कि आपकी जो फीस है, अगर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की बात करें, जो प्राइवेट कॉलेजेस एफिलिएट होते हैं वहां पर, मैं हरियाणा की बात कर लेता हूं पहले आपसे, जहां आपको साठ हज़ार से लेकर एक लाख तक फीस पे करनी पड़ सकती है as per the college. Haryana बहुत बड़ा है, ऐसा नहीं है कि आपने एडमिशन लिया तो सर गुड़गांव में करवा दो, आप सोनीपत पानीपत में करवा दो, ऐसा नहीं होता है। आप जाओगे यूपी में Chaudhary Charan Singh University में, यहाँ की भी जो फीस होगी सेवेंटी फाइव से लेकर आपकी एक लाख तक फीस हो सकती है। यूपी भी बहुत बड़ा है, मैं आपको बताऊं एक चीज के लिए तो, तो यूपी में कहां पर आपको कॉलेज मिल रहा है वो सब कुछ देखना पड़ेगा आपको। साथ में ही ऐसी बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं जिनकी सीट्स टाइम्सली नहीं भरती हैं, पर फिर भी आप उन यूनिवर्सिटीज़ में जाओगे तो मैं नहीं मानता कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी वाला आपका एडमिशन नब्बे पचानवे हज़ार से कम लेगा। दो साल की फीस की बात कर रहा हूं मैं सारी, मैं एक साल की फीस की बात नहीं कर रहा हूं। तो दोस्तों B.Ed करने के लिए एक नॉर्मल खर्चे की भी अगर हम बात करें तो आपकी जेब में लगभग सत्तर हज़ार से लेकर लगभग एक लाख के बीच में आपके पास अगर पैसा है दो साल पे करने के लिए तो ही आप B.Ed करने की सोचें, या फिर आप बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट हो, आप ले सकते हो कहीं पर भी जाके स्कॉलरशिप, तो अच्छी किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में आप ट्राई करें। जो भी आपकी बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं आपके स्टेट में वहां जाएं, दूसरे स्टेट में ट्राई करें जहां फीस ज्यादा ना लगे। हॉस्टल की फीस हो सकती है बट वो भी आपको कहीं ना कहीं माफ कर दी जाती है मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज के अंदर, बट थोड़ा सा भी किसी का बजट है तो यहां जाए। अब बात करते हैं और हाई बजट वालों की। कुछ तो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज ऐसी भी हैं जो डेढ़ से लेकर तीन लाख रुपए तक चार्ज करेंगी आपको B.Ed कराने का। दोस्तों मैं आपको बताऊं, ऐसा कुछ खास पैसा बर्बाद करने की जरूरत है नहीं। B.Ed का सिलेबस हम देखें तो छह महीने का सिलेबस है, आप ढंग से पढ़ लोगे तो भी दोनों साल का सिलेबस आप खत्म कर सकते हो। इतना कोई टफ सिलेबस नहीं होता है B.Ed का। जिस समय ये एक साल की B.Ed थी, चौदह पंद्रह लास्ट ईयर था एक साल की B.Ed का, तब भी सिलेबस इतना नहीं था कि एक साल तक पढ़ाया जाए, वो तीन चार महीने का सिलेबस था, खत्म कर सकते हो आप आसानी से। अब साथ में ही हम देखें कि सर अभी एक साल की B.Ed कब होगी, वो एक साल की B.Ed अभी कब होगी कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन नहीं, कोई अपडेट नहीं है, आप उसका इंतजार बिल्कुल ना करें। और आप अगर एडमिशन लेना चाहते हैं B.Ed में किसी भी यूनिवर्सिटी में, आप हमसे कॉन्टेक्ट जरूर करें, हम उसमें आपको बेस्ट एडवाइस कर सकते हैं कहां आपको एडमिशन लेना चाहिए। बट कोशिश कीजिए कि आप पहले किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में ही एडमिशन लें। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में आपका नंबर ना आए, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के सीट में आपका एडमिशन ना हो तो ही आप जाइए प्राइवेट यूनिवर्सिटी की तरफ, बट पहले आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में ही कोशिश कीजिए एडमिशन लेने की। दोस्तों आप में से कोई भी किसी भी तरह क्वेश्चन को पूछना चाहता है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, या कोई भी डाउट्स हैं आप हमें पर्सनली व्हाट्सएप करें, हम उस पर रिप्लाई करेंगे और आपको बताएंगे। जो भी आपके डाउट्स हैं उन्हें क्लियर करने की हम कोशिश जरूर करेंगे। और दोस्तों हम लोग इंतजार करेंगे आपके कमेंट्स का और व्हाट्सएप मैसेजेस का। अगर आपको कोई डाउट्स हैं आप हमसे जरूर पूछें, हम आपकी उसमें मदद जरूर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए।